जो हमलों का topic है वो employee की किसी भी company में जब employee का entry होता है और उसके बाद उसका exit होता है हर एक company में एक time bondation होता है इतना time में इन करना है और इतना time में आउट होना है उसके लावा अगर कुछ extra time हो करता है तो उसके लिए ओवर टाइम बनता है ठीक है तो किस time में employee in किया और किस time में out हुआ उस हिसाब से उसका work hour क्या होता है कितना घंटा उसने वहां पर work किया उस इसके लावा कुछ extra करता है तो उसको over time में लोग count करते है इसके लिए मैं एक demo भी बना रखा है इस demo में लोग देख सकते है यहाँ पे हम लोग का date में किस date में इस किस employee का किस time में वो in किया और किस time में वो out हुआ और उसका working outing मतलब जो total work hour है वो कितना है उस हिसाब से उ इसका over time बनता है या नहीं बनता है बनता है तो ठीक है नहीं बनता है तो not applicable और साथी साथ यहाँ एक चीज और नोटिस कीजिए कि जिस भी employee का over time है उसको green color से यहाँ पे shade कियावा है और जिसका work hour मतलब जिसका over time नहीं है वो not applicable वाला rate है तो यह सारा काम और प्लस नीचे म तोटल work hour कितना हुआ सब मिला के पूरा employee का और यहाँ पे इसको आप monthly basis पे भी कर सकते हैं वीकली basis पे भी कर सकते हैं जैसा चाहे उससरह से आप कर सकते हैं अलग अलग date का आप निकाल सकते हैं यहाँ एक तारीक का यह शीट वाइस कर सकते हैं मालिजे company के पास इतना ही employee है इस employee ने कितना काम किया और इसका in time out time किया है और यहाँ पे particular मतलब individually कि इस employee का कितना जो हम लोग का यह है work hour है वो भी यहाँ पे हम लोग को पता चल जाएगा ठीक है ना ठीक है तो यह सारा चीज हम लोग यहाँ से find out कर सकते हैं तो यह पूरा chapter जो हम लोग आज सीखेंगे कि इस तरह से यह वाला पूरा ready किया जाएगा तो इसके लिए first हम लोग क्या करेंगे new page ले लेते हैं न्यू पेज लेने के बाद यहाँ पे किसी भी एरिया में हम लोग परसर को होल्ड करेंगे और यहाँ पे सबसे पहले टाइप करेंगे date उसके बाद टाइप करेंगे employee name उसके बाद उसका in time और फिर odd time और total work hour उसके बाद यहाँ पे होगा daily work hour मतलब daily उसको कितना work करना है daily work hour हो गया उसके बाद next हम लोग का होगा extra work hour और status ठीक है अभी इसको हम लोग क्या करते हैं इसको selection करते हैं selection करने के बाद center, bold और अपने हिसाप से जो भी modification करना है वो सारा कुछ हम लोग यहाँ से कर लेते हैं करने के बाद अभी यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे दो extra line selection करेंगे इससे पहले भी यह tricks हम लोग यूज कर चुके हैं दो extra line selection करने के बाद हम लोग insert में आएंगे और insert में आने के बाद यहाँ से table का use करेंगे तेबल में जैसे ही आते हैं, यहाँ पर हम लोग से पूछता है, My Table Has Header, मतलब यह जो हम लोग का Heading है, क्या हम लोग उसको ही Header बनाना चाहते हैं? Of course, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे? Tick कर देंगे, Tick कर के जैसे ही OK करेंगे तो यह इसको Heading कर लेगा, अब यहाँ पर टेबल का बहुत सारा डिजाइन दिया हुआ है, अगर इसमें से कोई भी एक डिजाइन, आप पर्टिकुलर डिजाइन आप लेना चाहते हो, तो कोई भी एक डिजाइन आप यहाँ से सेलेक्शन कर सकते हो, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है? अब उसके हिसाब से यहाँ पर बैंडेड रो हटा देगे, बैंडेड रो क्या होता है? यह जो बैंडेड टाइप का रहा है इसको हटा देना है हमको, क्योंकि हम लोग अभी फॉर्मला यहाँ पर यूज करना है, तो अब हम लोग यहाँ पे first of all क्या करेंगे सबसे पहले formula यूज करेंगे total work hour का total work hour का जो formula होगा वो कैसे निकालेंगे उसके लिए हम लोग यहाँ पे type करेंगे equals to mod mode ठीक है यह clause है यह condition है इस तरह से निकालते हैं bracket open देंगे उसके बाद मांग रहा है हमसे number number में हम क्या करेंगे odd time लेंगे odd time को minus कर देंगे in time से और फिर यहाँ पे comma देकर divider मतलब कहां से यह numbering सुरू होता है तो हम लोग का numbering always one से सुरू होता है और उसका bracket close कर देंगे into 24 24 किसले दे रहे हैं क्योंकि 24 आवर का यह होता है एक दिन होता है इसलिए 24 आवर से हम लोग इसको multiply कर देंगे अभी तो 0 ही आएगा because अभी आपे कुछ डाले नहीं है अब daily work hour जो है हमारा वो क्या होगा daily work hour हम लोग का suppose 8 hour का है ठीक है? 8 hour का हम लोग का daily work hour है तो अभी इसको हम लोग selection करके यह हम लोग जानते है hour कैसे लगाना है कंट्रोल कीबोर से कंट्रोल प्लस one प्रेस करेंगे कंट्रोल प्लस one प्रेस करके हम लोग custom में आ जाएंगे custom में आने के बाद यहाँ पे हम लोग पहले suppose hashtag देंगे नमबर के लिए और स्पेस देकर डबल कोट्स के अंदर में HR शॉट में लगा देंगे आवर्स के लिए ओके यह भी हो गया अभी एक्स्टा आवर निकालने के लिए अम लोग को क्या करना है इक्वल्स टू जो हम लोग का टूटल वर्क आवर है उससे माइनस कर देंगे डेली वर्क आवर को तो हम लोग का एक्स्टा वर्क आवर आजाएगा अभी तो कुछ है नहीं इसलिए और स्टेटस में क्या फॉर्मला लगाएंगे एक्दम सिंपल फॉर्मला इक्वल्स टू इफ अगर वर्क आवर जो है वो लेज दैन इक्वल टू जीरो है तो यहाँ पे अब आप अपनी मर्जी से कुछ भी लगा सकते हो नो ओवर टाइम यह नॉट आप्लिकेबल कुछ भी लगा सकते हैं हम लोग शॉर्ट में एन ए लगा दिया फिर कॉमा दिया फिर डबल कोर्स लगाके यहाँ पे हम लोग दे दिया ओवर टाइम बात को समझिएगा फॉर्मुला में क्या समझाय जा रहा है कि अगर एक्स्टा आवर जो है वो जीरो से कम या उसके बराबर है तो कोई ओवर टाइम नहीं होगा अगर होगा यहाँ यहाँ पे अगर ट्रू है मतलब यहाँ यहाँ पे अगर एक्स्टा आवर है तो वो कहाँ चला जाएगा ओवर टाइम में चला जाएगा उसके बाद यहाँ से इसको ब्रैकेट क्लोस करके एंटर कर दीशे अभी तो नोट अप्लिकिबल ही आएगा यह हो गया उसके बाद अगर चाहे तो साथ ही साथ अप कलर का यूज यहाँ पे कर सकते है सेलेक्शन करके कंडिशन व्रमेटिंग में लेकिन वो काम हम लोग बाद में करेंगे पहले यहाँ पे हम लोग यूज करते है सपोज यहाँ पे एक डेट हमने 1-1-2023 दिया यहाँ पे इंपूट कर दिया इसको अड़ेस्ट कर लिजेगा ठीक है यहाँ पे एक एंपलोई का नेम दिया यहाँ पे उसका इन टाइम दे दिया जैसे टाइम का जो फॉर्माट होता है उसी तरह से दिजिएगा ने तो फिर वो सपोर्ट नहीं करेगा 8, colon, double, 0 फिर इस पेस देकर एम यह इन टाइम हो गया और टाइम सपोज इसका जो है 7 पी-म है 007 पी-म जैसे ही अब प्रेस करेंगे आटोमेडिकली देखे यहां पे इसका वर्कावर भी आ गया और साथ ही साथ यहां पे यह भी आ गया अब यहां पे हम लोग नेक्स्ट एक और एंट्री करते हैं उसमें डेट नहीं इंपूट नहीं करेंगे इसमें लोग next वाले में क्या करेंगे, दूसरा एक name देंगे, दूसरा एक name में, सब्वोज यह 8am ही इसका entry है और इसका जो exit hour है, इसका जो exit hour है, यह suppose 5pm है, देखिए उसी आप से इसका भी दिखा दिया यहाँ पे, इस तरह से हम लोग कुछ entries यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है, कुछ entries हम लोग इस तरह से एकशल फर्स टाइम हम नहीं है यह इसको ध्रेंग नहीं किय था, अगर चाहें तो जहां तक रखना है वह आटको तक, को ड्रैग कर लेते हैं, अभी सेम नेम भी यहां पर यूज़ करते हैं इक कंपल्सरी है, आपको यहां पर मेंचन करना पड़ेगा, अम यहां पर कैसे समझेगा अगर नहीं सपोर्ट कर रहा है तो आप यहां से फॉर्माट पिंटर से क्लिक कर सकते हो सेम आ जाएगा यहां ठीक है उसके बाद फिर यहां पर यह suppose कुछ डेटा हमने ready कर लिया, अभी क्या करना है अभी just यहां से हम लोग को selection करना है, selection करने के बाद यहां से हम लोग चले जाएंगे condition formatting में, condition formatting में जाने के बाद यहां पे एक option मिलेगा new rule, new rule में जाने के बाद अच्छा अच्छा है तो यह सब को अभी आवर में लोग कनवर्ट कर सकते हैं, बिल्कुल ईजी है अब उतना कुछ नहीं करना है, बस यहां पे क्लिक करिए format printer में जाएं, यह पूरा selection कर दीजे, यहां पे क्लिक करिए, format printer में जाएं, यह पूरा selection कर दीजे, ठीक है, अभी इसको यहां से यहां हमने selection किया, और यहां से condition formatting में आ गए, यहां से जाएंगे new rule में, new rule में जाने के बाद, यहां पे use a formula to determine which cell to format पे जाकर, यहां पे equals to लगाएंगे, और यहां पे click करेंगे, extra hour में click करने के बाद, क्योंकि हम लोग को सिर्फ column का function यूज़ करना है, तो यहां पे दो lock है, दो lock का मतलब होगा sale lock, sale को lock नहीं करना है, हमको column को lock करना है, तो हमें क्या करना होगा, यहां से एक lock हटा देना होगा, यह dollar sign का मतलब होता है lock sign, ठीक है, जो कि हम लोग F4 प्रेस करके लाते हैं, rank calculation अभी यहां पे हम लोग क्या लगा देंगे, यहां लगा देंगे less than equal to zero, ठीक है, less than equal to zero होगा, तो format में जाके हम लोग उसका feel color, suppose यहां से feel effects भी ले सकते हो, यहां से feel effects में रेड ले लिया, ठीक है, और यहां चाहे तो कोई और color यहां से लोग ले सकते हैं, लेने के बाद इसको okay कर देंगे, okay, okay, then okay, ठीक है, ठीक है, जो जो not applicable, उसमें आपका यहां गया, फिर अगेन आप फिर से जाईए यहां के condition formatting में, new rule, new rule में जाके use determined में आ जाईए, यहां पर equal to लगाईए, equal to लगाने के बाद फिर से यहां पर क्लिक करिए, क्लिक करने के बाद एक lock को फिर से हठाना है, same to same वैसे ही करना है, खली condition में क्या हो जाएगा, यहां पर greater than, greater than one, फॉर्माट में जाईए, अभी feel color, suppose आपने यहां पर green दे दिया, यानि format feel effects में गया, इसका यहां पर feel color green कर दिया, और यहां से इसको फिर yellow कर दिया, then इसको ok करिए, ok करिए, ok करिए, यह देखिए, ठीक है? क्योंकि हम लोग यहां पर एक notice किजिएगा, कि यहां पर यह नुबैद वाला जो रो है, इसको skip कर दिया, यह skip किया है, इसको समझना जरूरी है, क्योंकि हम लोग जो यहां पर condition लगाए, condition formatting में, greater than लगाए, बट उसके साथ हमने equal to नहीं लगाया, यहां पर double click करके, साथ म यह आप equal to लगा दीजे, आप OK करें, apply करें, देखिये, यह इसको work hour है, एक सटा work hour है, जो वो one hour है, और हम उसको पर condition क्या लगा रहेते है, greater than one, टो यह हो गया, अब हम लोग next क्या करेंगे, next हम यहां पर यह मालुम करेंगे, total work hour कितना हुआ, and total work hour, यह हम लोग को निकालन है इस सेल में, suppose यहाँ पे equals to, इसको थोड़ा formatting कर लीजे, यहाँ से इसको merge कर लीजे और दोनों को इसको भी merge कर लीजे अभी यहाँ पे क्या करना है, आपको total work cover निकालना है, इसको selection कर ये keyboard से shortcut यूज कीजिए, alt h b a यह border बन गया, इसको थोड़ा bold कर ये, और यहाँ से इसको थोड़ा highlight कर दीजे ठीक है, तो total work cover निकालने के लिए आपको क्या करना है, equals to some बिल्कुल simple condition है और यहाँ से total work cover हम लोग का selection कर देंगे enter करेंगे, यहाँ पे total work cover आ गया, अब हम हमें particular singular, single-single करके मालूम करना है, कि इस employee ने कितना work किया, तो उसके लिए first हम लोग को क्या करना होगा, अच्छा यह वाला जो function हम लोग यूज करेंगे यह वाला जो formula यूज करेंगे, इसमें heading का खास दियान रखिएगा, जैसे यहाँ पे heading है, वह heading आपको यहाँ पे यूज करना पड़ेगा, जैसे आप यहाँ पे लगाए employee name और यहाँ पे उसका दे दिये work hour, ठीक है अभी इसको selection करके वही, alt-h, ba कर देते हैं border हो गया, इसको भी selection करके यहाँ पे center करेंगे field color, white, bold सब कुछ करने के बाद, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग चाहते हैं यह list पुरा यहाँ पे लाना चाहते हैं, उसके लिए हम लोग क्या use करेंगे, उसके लिए use करेंगे data में जाएंगे, और data validation में जाएंगे, data validation में जाने के बाद यहां से लेंगे list, list लेने के बाद यहां पर equal to लगाएंगे और equal to लगाने के बाद यह सारे name को selection कर देंगे और यहां से ok कर लेंगे, ok करने से क्या होगा, यह drop down list बन गया हमारा, ठीक है? अभी जिसका भी working hour हमको चाहिए यहां से देख सकते हैं, बट उसके लिए एक formula यूज़ करना होगा वो बिल्कुल simple formula है, equals to dsum, dsum लगाएंगे, bracket open देंगे, bracket open देने के बाद यह क्या मांग रहा है? database में हम लोग यहां से यहां तक पूरा selection करेंगे पहले, फिर से कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद बोला यह field, मतलब हम लोग क्या मालूम करना चाहते हैं, वर कावर मालूम करना चाहते हैं, तो यहां पे हम लोग फिल्ड में इस जगा पे click करेंगे, then यहां पे बाद उसके बाद बोला है इसे पर उसके बाद बुला यह क्राइटेरिया हम लोग का यह वाला है सेलेक्शन करने के बाद ब्रैकेट क्लोज करिए, एंटर करिए टोटल वर्क आवर 62 दिखा रहा है अब हम लोग पार्टीकुलर वाइस देखना चाहते है तो naya आप का total war cover कितना है, वह हमें यहां पर दिख सकते रहे हैं, ठात तो यहां पर हम ब्लोग यहां पर दिखा दे रहे हैं, ब्लोग इस तरह से फारट बए पार्ट हम लोग work cover देख सकते हैं फिर यहाँ पे हम लोग को ये सारा knowledge मिला किस सरसे in time, out time लोग निकाल सकते हैं। overtime कैसे निकाल सकते हैं, total work 이번 कैसे निकाल सकते हैं, इसको चाहें तो और भी expand कर सकते हैं। मैंने से short þरीके से बताया, आप पूरा मंदली basis पर निकाल सकते हैं 30 days का पूरा निकाल सकते हैं तो फिलhाल यह था हमारा employee, work hour किस दरह से निकालना ये निकाल सकते हैं अच्छा साथी साथ यहां पर एक एक काम और हम लोग कर सकते हैं चाहे तो यहां पर इम लोग इंसर्ट में जाके हम लोग यहां से कहीं पे भी करसा रखते हैं इंसर्ट में जाके हम लोग को एक टॉपिक मिलेगा स्लाइसर स्लाइसर में जाते आप स्लाइसर में जाने के बाद स्लाइसर में जाने से पहले आप पहले लिस्ट को सेलेक्शन करिए लिस्ट को सेलेक्शन करने के बाद यहां से स्लाइसर में आये स्लाइसर में आके आप यहां पे एंपलॉई नेम को चूज कर लीजे चूज करने के बाद इसको ओके करिए ओके करते ही यहां पे एक स्लाइसर बन जाएगा यह slicer को आप थोड़ा short कर लीजिए, थोड़ा short करने के बाद अब आपको जिस भी जिसका भी देखना है, देखें नायाब का देख रहें, नायाब का रिकॉर्ड दिखा रहा है, कैफ का देख रहें, कैफ का रिकॉर्ड दिखा रहा है, ठीक है, यहाँ से हम लोग किसी भी employee का यहाँ पे slice करके देख सकते हैं, filter करके, यह देखें, यह सारा record आप यहाँ से भी देख सकते हैं, साथ ही साथ वहाँ पे work hour यह सब भी दिखा रहा देखें, ठीक है, तो यह था हमारा आज का topic, employee work hour, that's all, have a nice day